हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ पोहे की एकदम नई सी रेसिपी। क्या कभी आपने पोहे से ऐसा इतना tasty नाश्ता बनाकर खाया है? इस नाश्ते को देखकर ही आपके मुंह में पानी आ जाएगा। इस नाश्ते को आप जिसे भी बनाकर खिलाओगे ना तो आपकी तारीफ़ ही करेगा और आपसे इसकी रेसिपी पूछ ही लेगा कि आपने इसे किस तरीके से बनाया है। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना हम शुरू करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका Monika's Home Kitchen में। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिए हैं एक कप poha. तो ये पोहे ना ज़्यादा मोटे हैं और ना ही ज़्यादा पतले हैं, जो मीडियम साइज़ के पोहे होते हैं ना, वो पोहे मैंने यहाँ पे लिए हैं। तो देखिए यहाँ पे अब इसमें हम पानी डाल देंगे और अच्छे से मसलते हुए हाथों से पोहे को जो है हम साफ़ कर लेंगे। तो इसे हम दो से तीन बार साफ़ पानी से अच्छे से वॉश कर लेंगे और अब इसका पानी जो है हम निकाल देंगे। और अब इसे हम साइड में रख देते हैं और यहाँ पे हम लेंगे एक दूसरा मिक्सिंग बाउल और इसमें हम डाल देंगे आधा कप बेसन और साथ ही साथ इसमें हम डालेंगे आधे छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे और इसमें एक साथ बिल्कुल भी पानी ना डालें, थोड़ा थोड़ा पानी करके इसे हम घोलते जाएंगे ताकि जो ये अच्छे से जो हमारा बैटर है अच्छे से बन जाए और इसमें कोई भी लम्स ना रहे। तो दोस्तों यहाँ पे मेरी आपसे एक प्यारी सी रिक्वेस्ट है, जो मेरे चैनल पर नए हैं, जो मेरे वीडियो पहली बार देख रहे हैं, वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि जो वीडियो की नोटिफिकेशन है वो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो ये देखिए हम यहाँ पे बेसन जो है अच्छे से घोल लिया है। अब जो हमने poha था ना उसके ऊपर इस तरीके से बेसन को हम डालते जाएंगे और इस तरीके से हम सभी बेसन को एक साथ डाल देंगे। और इसे हम डालने के बाद यहाँ पे हम डालेंगे अब एक चौथाई कप सूजी। तो यहाँ पे आप सूजी भी कोई सी भी ले सकते हैं, मोटी पतली जो भी आपके पास हो। और अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे हमने लिया था एक कप poha, आधा कप बेसन और एक चौथाई कप यहाँ पे हमने सूजी डाला है। तो दोस्तों क्या कभी आपने एक कप पोहे से इतना tasty नाश्ता कभी बनाया है और इस तरीके से पोहे के ऊपर बेसन घोलकर डाला है? नहीं डाला है तो इस रेसिपी को एक बार आप ज़रूर देखिएगा। और अब इसे हम फूलने के लिए रख देते हैं दस मिनट के लिए। तो देखिए यहाँ पे दस मिनट बाद हम इसे चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए सूजी और पोहे जो है आपस में बहुत ही अच्छे से मिक्स हो चुका है, बहुत ही अच्छे से सूजी जो हमारा फूल गया है। तो ये थोड़ा सा ड्राई ड्राई लग रहा था, तो यहाँ पे हम दो चम्मच पानी और डाल देंगे ताकि जो ये बैटर अच्छे से बन जाए। अब इसमें हम डालेंगे एक बारीक कटा हुआ टमाटर, एक बारीक कटा हुआ छोटे साइज़ का प्याज और साथ ही साथ यहाँ पे हम डालेंगे एक कटोरी ग्रेट किया हुआ गाजर। तो सब्जी आप अपनी इच्छा अनुसार जो भी आपको पसंद हो इसमें ऐड कर सकते हैं, जो भी आपके पास रखी हो। तो अब यहाँ पे हम डाल देंगे एक छोटी चम्मच तिल। तो यहाँ पे मैंने काला तिल डाला है, अगर आपके पास है तो आप डालिए, अदरवाइज़ आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब चटपटे टेस्ट के लिए अब इसमें हम डालेंगे आधे छोटी चम्मच चाट मसाला। आप चाहे तो इसकी जगह नींबू का रस डाल सकते हैं या फिर आप आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। अब यहाँ पे हम डालेंगे एक चम्मच पाव भाजी मसाला या फिर आप जो भी सांभर मसाला जो भी आपके पास रखी हो आप उसे डाल सकते हैं। तो यहाँ पे अब हम डाल देंगे इसमें स्वाद अनुसार नमक। तो इन सभी चीज़ों का हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें हमें पानी वगैरह बिल्कुल भी नहीं डालना है, क्योंकि जो हमने टमाटर प्याज डाले थे उसमें भी बहुत ही ज़्यादा मॉइस्चर होता है और पोहे हैं वो भी हल्के गीले हैं। तो पहले इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिएगा सारी चीज़ों को, और तब आपको लगेगा इसमें पानी की ज़रूरत है तो आप डालें, अदरवाइज़ आप इसमें नहीं डालिएगा, पानी का इस्तेमाल नहीं कीजिएगा। तो देखिए कितने अच्छे से जो है बाइंड हो रहा है ये। तो चलिए अब इसमें हम एक फटाफट से एक तड़का लगा लेते हैं। और अब हम एक चम्मच तेल में एक पिंच हींग, राई, जीरा और लाल मिर्च का पाउडर का तड़का बनाकर डाल देंगे और इसे अब अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो आप चाहे तो इसे सुबह के Breakfast में बना सकते हैं या शाम को हल्की फुल्की भूख लगी हो या कुछ चटपटा खाने का मन हो तो आप ये नाश्ता बनाकर खा सकते हैं। बहुत ही झटपट से बनने वाला नाश्ता है। तो अब चलिए अगली प्रोसेस की तरफ चलते हैं। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गया है। अब अपने हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगा के इसे हाथों को जो है अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। अब इसमें से हम थोड़ा सा poha लेंगे। जितना बड़ा आपको ये नाश्ता बनाना हो उतना बड़ा आप ले लीजिए। और अब इस तरीके से हमें इसे गोल गोल करके हल्का सा रोल करेंगे और एक टिक्की का शेप दे देंगे। आप अपनी इच्छा अनुसार कोई भी शेप में इसे बना सकते हैं। आप चाहे तो इसे ट्रायंगल में या रेक्टेंगल में जिस तरीके से आपको बनाना है या फिर स्क्वायर में जो भी आपको शेप पसंद हो उस शेप में आप बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने राउंड शेप में इसे बनाया है। इस तरीके से हम सभी नाश्ते को जो है रेडी करके रख लेंगे। अब हम एक प्लेट ले लेंगे और उसके अंदर डालेंगे हम सेवई। तो सेवई को हमने बहुत ही छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है और इस तरीके से हम इसको इस तरह से फैला लेंगे प्लेट में। और अब हम जो है जो नाश्ता बनाया है ना उसका एक पीस उठाकर इस तरह से हम सेवई के अंदर कोट करेंगे और बहुत ही easy तरह से इसके ऊपर सेवई जो है चिपक जाती है और बहुत ही अच्छे से कोट हो जाएगी। और जब हम इस नाश्ते को खाएंगे ना तो ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी लगेगा और लुक वाइज भी देखने में बहुत ही बढ़िया लगेगा। तो इस तरीके से हम सेवई को हाथों से सेट कर देंगे नाश्ते के ऊपर। इसी तरह से हम सारे नाश्ते को सेवई के अंदर कोट करके रख लेंगे। और यहाँ पे देखिए हमने सभी नाश्ते को जो है रेडी करके रख लिया है। तो अब चलते हैं इसे हम शैलो फ्राई करेंगे। मैंने पहले से ही पैन में तेल को जो है गर्म होने के लिए रख दिया था। तो देखिए तेल जो है बहुत ही अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इस तेल, इस गर्म तेल में इस तरह से एक एक नाश्ते को इसमें डाल देंगे। तेल बहुत ही अच्छी तरह से गर्म होना चाहिए। ठंडे तेल में इसे बिल्कुल भी मत डालिएगा, नहीं तो ये जो नाश्ता है बहुत ही ज़्यादा ऑयली हो जाएगा, क्योंकि ये जो नाश्ता है बहुत ही जल्दी तेल को जो है ऑब्जर्व कर लेता है। तो गैस का फ्लेम हमें लो टू मीडियम ही रखना है और सभी नाश्ते को इसमें डाल देना है। इस तरह से आप नाश्ते को रेडी करके रख लें। यदि घर में बच्चों के फ्रेंड्स आए या फिर छोटा सा गेट टुगेदर हो या फिर गेस्ट आने वाले हो तो आप इस तरह से निकाल लें फ्रिज में से और गर्मा गर्म फ्राई करके जो गेस्ट को सर्व कर सकते हैं, खिला सकते हैं। इसे हमने पोहे से बनाया। पोहे जो है बहुत ही जल्दी से पक जाते हैं। तो इसे तेल में डालने के बाद बिल्कुल भी टच नहीं कीजिएगा, इसे हल्का सा फ्राई होने दें और जब ये अच्छे से सेट हो जाएगा, जब ये हल्का सा फ्राई हो जाएगा तभी इसे हम पलटेंगे। तो देखिए हल्का सा फ्राई हो गया है। इस तरह से इसे हम टर्न कर देंगे और इसी तरह से घुमाते हुए अलटते पलटते इसे हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इसे हम क्या करेंगे ना, एक प्लेट में सभी नाश्ते को हम निकाल लेंगे। तो इसी तरीके से हम दूसरा बैच भी इसे बना लेंगे यहाँ पे। और यहाँ पे देखिए हमने सभी रास्ते को बना के जो है रेडी कर लिया। ये देखिए कितना क्रिस्पी, कितना tasty, बहुत ही सॉफ्ट बन के ये नाश्ता जो है रेडी हो जाता है। ऊपर से जो है बिल्कुल क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट होता है। तो आप चाहे तो इसे चटनी के साथ खा सकते हैं, बिना चटनी के साथ खा सकते हैं, या फिर आप इसे सॉस के साथ भी खा सकते हैं। ये देखिए एक तोड़ के दिखा रही हूँ मैं आपको। देखिए अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट है और ऊपर से जो है बिल्कुल क्रिस्पी है। तो यहाँ पे देखिए मैं सॉस के साथ इसे सर्व कर रही हूँ। तो आप चाहे तो इसे किसी चीज़ के भी साथ बना के खा सकते हैं। एक बार इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और फ्रेंड्स अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और मिलते हैं हम अपनी ही ऐसी अच्छी अच्छी नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।